हेलो दोस्तों, मैं वेद प्रकाश आपके अपने YouTube channel Prakash study में आपका स्वागत करता हूं। साथियों, आज 17 जनवरी 2023 है। 17 जनवरी 2023 का जो आपका प्रथम शिफ्ट में सामान्य हिंदी का पेपर हुआ है, आज इस वीडियो में जितने भी सामान्य हिंदी के क्वेश्चन हैं सभी क्वेश्चनों को करेंगे। साथियों, सर्वप्रथम मैं बता दूं आपको, हिंदी में गद्यांश पूछा जाता है, ये आपको गद्यांश पढ़ना है और इसमें इक्यानवे से लेकर निन्यानवे तक के आंसर इसमें से पढ़ के बताने हैं। गद्यांश में दे रखा है, नीचे दिए गए गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़िए तथा पूछे गए प्रश्नों के उत्तर के लिए सही विकल्प का चयन कीजिए। गद्यांश दे रखा है, मन में विश्वास रखें तो कोई हार नहीं सकता, पर मन में शंका रहे तो कोई जीत नहीं सकता। जिंदगी हमें रोने के सौ मौके देती है तो मुस्कुराने के भी हजार बहाने देती है। प्राकृतिक प्रकृति ने हर चीज का एक जोड़ा बनाया हुआ है, रात और दिन, अंधेरा और उजाला, गोरा और काला, अच्छा और बुरा, उत्थान और पतन, हार और जीत। सभी को इन दो परस्पर विरोधी चीज़ों के बीच संघर्ष करते रहना होता है। संघर्ष अकेले ही करना होता है, भीड़ तो उमड़ती है जीत जाने के बाद। बस इतना सा हुनर सीखना है, जमीन पर रहकर आसमान को जीतना है। दूसरों को समझना बुद्धिमानी है, खुद को समझना असली ज्ञान है। दूसरों को काबू करना बल है और खुद को काबू करना वास्तविक शक्ति है। साथियों, ये गद्यांश मैंने इसलिए पढ़ के पूरा बताया है क्योंकि इसमें से क्वेश्चन बताने होंगे। अगर मैं इसको आपसे बोल देता कि आपको इसे पढ़ लेना और नीचे आंसर दे देना, साथियों आपको पता नहीं चलती कि इनमें से आंसर है क्या। तो ये मैंने गद्यांश सुना दिया है, आप दोबारा से वीडियो को दोबारा से सुन सकते हैं बड़े आराम से और फिर इसके आंसर इसमें से बता सकते हैं। और मैं इसमें से क्वेश्चन पढ़ रहा हूँ, आप भी आंसर देना। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे है, इक्यानवे पूछा है, मन में विश्वास रखने से किसकी प्राप्ति होती है। साथियों, अभी हमने गद्यांश पढ़ा था तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, यानी मन में विश्वास रखने से जीत की प्राप्ति होती है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 92। साथियों, अगर इस चैनल पर प्रथम बार आए हो तो चैनल को चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक शेयर करना न भूलें। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 92। 92 है आपका, वास्तविक ज्ञान किसे कह सकते हैं? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर आपको बताना है। चार ऑप्शन में से सही आंसर क्या होगा? साथियों इसमें से चारों ऑप्शनों में से सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, यानी अपने आप के बारे में समझ बनाना। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 93। 93 में पूछा है साथियों, संघर्ष अकेले करना होता है का अर्थ है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर आपको बताना है। इनमें से सही आंसर क्या होगा? साथियों इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर तीस दूसरा हो जाएगा, यानी संघर्ष में स्वयं ही जूझना होता है। अगला next question, question number 94। 94 में पूछा है जिंदगी हमें रोने के सौ मौके देती है। अभी पढ़ा था हमने गद्यांश में, सौ मौके देती है तो मुस्कुराने के भी हजार बहाने देती है, से तात्पर्य क्या है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनको पढ़ना है आपको और सही आंसर आपको बताना है। 94 का सही आंसर क्या होगा? साथियों 94 का सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड ही हो जाएगा, यानी जिंदगी में सुख दुख दोनों ही होते हैं। अगला next question, question number 95। 95 में पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा समूह से भिन्न है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर आपको बताना है। 95 का सही आंसर क्या होगा? साथियों इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर चौथा हो जाएगा, यानी तरह तरह। अगला क्वेश्चन 96। 96 में पूछा है कौन सा जोड़ा गद्यांश में नहीं है? कौन सा जोड़ा गद्यांश में नहीं है? 96 का सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, यानी सुख और दुख। ये सुख और दुख है, ये आपका जोड़ा गद्यांश में नहीं है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सतानवे। पतन शब्द का विलोम है। पतन शब्द का विलोम है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से पढ़ के आपको सही बताना है। साथियों पतन शब्द का विलोम होगा उत्थान। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 98। 98 में पूछा है गद्यांश के अनुसार सच्ची शक्ति है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर आपको बताना है। 98 का सही आंसर क्या होगा? साथ ही इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी स्वयं पर नियंत्रण रखना। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 99। 99 में पूछा है जमीन पर रखकर आसमान को जीतना है का भाव है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर आपको बताना है। निन्यानवे का सही आंसर क्या होगा? साथ ही निन्यानवे का सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, यानी विनम्रता के साथ सफलता की ऊंचाइयों को छूना। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन साथियों ये गद्यांश आपका फिर से दोबारा से रिपीट हो गया है। अब नीचे देखते हैं सौवें क्वेश्चन से।
इसमें एक गद्यांश पूछा जाता है और एक पद्यांश पूछा जाता है। गद्यांश तो हमने पढ़ लिया और नीचे ये आपको पद्यांश दे रखा है। पद्यांश में पूछा है, नीचे दिए गए पद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़िए तथा पूछे गए प्रश्नों का उत्तर सही विकल्प का चयन कीजिए। और ये आपको पद्यांश पढ़ना है और 100 से लेकर और 105 तक के आंसर आपको बताने हैं। सौ में को यह पद्यांश मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ क्वेश्चन पूछने से पहले। इसमें पद्यांश में दे रखा है, केवल विदेशी वस्तु ही क्यों अब स्वदेशी हैं कहाँ, वह वेशभूषा और भाषा सब विदेशी हैं यहाँ। गुण मात्र छोड़ विदेशियों के हम उन्हें में मन सन गए, कैसी नकल की वाह हम नक्काल पूरे बन गए। सब स्वाभिमान जुओ सब स्वाभिमान डूबो चुके जो पूर्व परा पारावार में। आश्चर्य है हम आज भी हैं जी रहे संसार में, किंतु इसे जीना कहें तो फिर हमें मरना किसे। जीना कहाँ है वह नहीं है ध्यान कुछ अपना से। नीचे सौवा क्वेश्चन दे रखा है, सौवें क्वेश्चन में पूछा है, कवि के अनुसार विदेशियों की किस बात की नकल नहीं की गई है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, इनमें से सही आंसर को बताना है। साथ ही सौ का सही आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी गुण की। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ एक। एक सौ एक में पूछा है, कविता के किस शब्द के माध्यम से विदेशियों का अनुकरण करने वालों पर व्यंग किया गया है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर आपको बताना है। एक सौ एक का सही आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी नक्काल। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ दो, उन्हीं में सन गए पंक्ति का भाव है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर आपको बताना है। एक सौ दो का सही आंसर क्या होगा? साथियों एक सौ दो का सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, यानी उनके जैसे ही हो जाना। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ तीन। एक सौ तीन में पूछा है, जिनका स्वाभिमान समाप्त हो गया है उनका जीना। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से आपको सही आंसर बताना है। एक सौ तीन का सही आंसर क्या होगा? साथ ही एक सौ तीन का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी अशोभनीय है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ चार। एक सौ चार में पूछा है, संसार शब्द में एक प्रत्यय लगाने पर शब्द बनेगा। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन में से सही आंसर आपको बताना है। एक सौ चार का सही आंसर क्या होगा? एक सौ चार का सही आंसर ऑप्शन नंबर चौथा हो जाएगा, यानी सांसारिक। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ पाँच। एक सौ पाँच में पूछा है, विशेषण शब्द का उदाहरण है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर आपको बताना है। एक सौ पाँच का सही आंसर क्या होगा? साथ ही एक सौ पाँच का सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, यानी विदेशी। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ पाँच से आगे देखते हैं, ये साथी दोबारा से रिपीट हो गए हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ छः, एक सौ छह में पूछा है, प्राथमिक स्तर पर शिक्षार्थियों के आकलन के दौरान एक भाषा शिक्षण को मुख्य रूप से निम्नलिखित में से एक पर ध्यान देना चाहिए। पहला दे रखा है औपचारिक समाप्ति हित परीक्षा और उसे प्रगति पत्र में दर्ज करना। सेकंड दे रखा है एक अवधि के अंत में। ये आपको सही आंसर बताना है इनमें से। मैं आपको फिर से बता दूं, ये आपको क्वेश्चन दे रखा है कि प्राथमिक स्तर पर शिक्षार्थियों के आकलन के दौरान एक भाषा शिक्षण को मुख्य रूप से निम्नलिखित में से एक पर ध्यान देना चाहिए। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन में से आपको सही आंसर बताना है। 106 का सही आंसर क्या होगा? साथ ही 106 का सही आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी शिक्षार्थियों के निष्पादन के बारे में विविध तरीकों से जानकारी एकत्रित करना तथा उसे शिक्षार्थियों एवं उनके माता-पिता के साथ साझा करना। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 107। 107 में पूछा है, बच्चे एक या एक से अधिक भाषाओं के ज्ञान के साथ विद्यालय में आते हैं। एक से अधिक भाषाओं को का ज्ञान बच्चों को सहायता करना करता है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर आपको बताना है। 107 का सही आंसर क्या होगा? साथ ही 107 का सही आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी अन्य भाषाओं एवं नए विषयों को आसानी से सीखने में। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 108। 108 में पूछा है, कक्षा 3 के विद्यार्थियों की कॉपी को देखते समय भाषा की शिक्षिका ने कुछ त्रुटियां देखी और महसूस किया। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर आपको बताना है। 108 का सही आंसर क्या होगा? साथ ही 108 का सही आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी बच्चों की त्रुटियां स्वाभाविक हैं और उनके अधिगम की संकेतक हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 109। 108 से 109वां क्वेश्चन देख लेते हैं। 109 में पूछा है, वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चे साथियों के साथ सामाजिक अंतरक्रिया से सीखते हैं एक भाषा शिक्षक के रूप में। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इन चार ऑप्शनों से आपको पढ़ के सही आंसर बताना है। 109 का सही आंसर क्या होगा? साथ ही 109 का सही आंसर ऑप्शन नंबर चौथा हो जाएगा, यानी जोड़े एवं समूह कार्य के लिए योजना बनाए ताकि वे साथियों के साथ अंतर्क्रिया कर सकें। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 110। 110 में पूछा है, भारतीय कक्षाएं बहुभाषी कक्षाएं होती हैं। बहुभाषिकता के इस संदर्भ को ध्यान में रखते हुए प्राथमिक स्तर पर बहुभाषी कक्षा के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा एक सर्वाधिक उपयुक्त है? नीचे चार ऑप्शन रखे, इनमें से सही आंसर आपको बताना है।
110 का सही आंसर क्या होगा? साथ ही 110 का सही आंसर ऑप्शन नंबर चौथा हो जाएगा, यानी शिक्षक शिक्षार्थियों को उनकी स्वयं की भाषा में संप्रेषण करने एवं अभिव्यक्ति हेतु तो प्रोत्साहित करें तथा उनके विचारों को सम्मान दें। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 111। 111 में पूछा है, भाषा शिक्षक ऐसा कार्य दें जो जोड़े समूह में किया जा सके, क्योंकि नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर आपको बताना है। 111 का सही आंसर क्या होगा? साथ ही 111 का सही आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी इस प्रकार के अर्थपूर्ण कार्यों से बच्चे एक दूसरे की सहायता करते हैं एवं सीखते हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 112। 112 में पूछा है, एक अध्यापक का अपनी कक्षा में इस बात पर ध्यान जाता है कि एक बच्चे को भाषा पढ़ने एवं समझने में कठिनाई हो रही है, यह खाली स्थान का लक्षण हो सकता है, यानी किसका लक्षण हो सकता है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 112 का सही आंसर क्या होगा? साथियों 112 का सही आंसर ऑप्शन नंबर चौथा हो जाएगा, यानी पढ़ने में अक्षमता यानी डिस्लेक्सिया, इसमें आएगा डिस्लेक्सिया का लक्षण हो सकता है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 113। 113 में पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन प्राथमिक स्तर पर आकलन करने के संदर्भ में सही है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। 113 का सही आंसर क्या होगा? साथियों 113 का सही आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी आकलन विद्यालय आधारित तथा शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के साथ समावेशन होनी चाहिए। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 114। 113 हो गया। 114 में क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से आप किसे भाषा की कक्षा हेतु तो प्रमाणिक सामग्री के रूप में स्वीकार करते हैं? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शनों में से पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। 114 का सही आंसर क्या होगा? साथ ही 114 का सही आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी समाचार पत्र। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 115। 115 में पूछा है, भाषा अधिगम के लिए सामग्री तैयार करने के सिद्धांत में से एक है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 115 का सही आंसर क्या होगा? साथ ही क्वेश्चन नंबर 115 का सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, यानी सामग्री औचित्यपूर्ण तरीके से स्तरानुसार होनी चाहिए। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 116। 116 में पूछा है, भाषा अर्जन होता है जब खाली स्थान भरना है, खाली स्थान की जगह क्या आएगा? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन में से सही आंसर आपको बताना है। 116 का सही आंसर क्या आएगा? साथ ही 116 का सही आंसर ऑप्शन नंबर चौथा हो जाएगा, यानी बच्चा बिना सचेत ध्यान के भाषा ग्रहण करता है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 117।
एक सौ सत्रह में पूछा है, भाषा के उत्पादन कौशल हैं। खाली स्थान आपको भरना है, खाली स्थान की जगह पर क्या आएगा? एक सौ सत्रह का सही आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी वाचन तथा लेखन। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्रह। एक सौ सत्रह तो हो गया साथियों, एक क्वेश्चन नंबर एक सौ अठारह आएगा। एक सौ अठारह में पूछा है, सभी बच्चे उन गतिविधियों द्वारा अभिप्रेरित होते हैं। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शनों से सही आंसर आपको बताना है। एक सौ अठारह का सही आंसर क्या होगा? साथियों एक सौ अठारह का सही आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी जो बच्चों के लिए अर्थपूर्ण होती है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ उन्नीस। एक सौ उन्नीस में पूछा है, द्विभाषी बच्चे या दो भाषा बनाने, दो भाषा जानने वाले बच्चे किसी से बात करते समय प्रायः एक भाषा के शब्दों का प्रयोग करते हैं, कहलाता है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। एक सौ उन्नीस का सही आंसर क्या होगा? साथ ही एक सौ उन्नीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी संकेत बदलना। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ बीस। एक सौ बीस में पूछा है, विद्यार्थियों के अधिगम के आकलन के लिए उपयोग की जाने वाली स्कोरिंग मार्गदर्शिका को कहते हैं। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन में से सही आंसर आपको बताना है। एक सौ बीस का सही आंसर क्या होगा? साथ ही एक सौ बीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी रूब्रिक्स। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, साथ ही एक सौ बीस तक ही क्वेश्चन थे हिंदी भाषा के। जितने भी क्वेश्चन इस पेपर में पूछे गए हैं सभी क्वेश्चन हमने कंप्लीट कर लिए हैं। साथियों अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।